हेलो दोस्तों, मैं Angad sir E-Learning With Durgesh में आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। तो जैसा कि मैं पिछली क्लास में आपको बताया था कि रिमाइंडर थ्योरम के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट क्या हो सकते हैं, तो थोड़ी सी मैं उस पर चर्चा करूंगा और, और उसके बाद हम कई सवाल इस पर करेंगे, तब समझ में आएगा कि रिमाइंडर थ्योरम निकलता कैसे। तो दो तीन चीज़ें बातें आपको दिमाग दे, जानकारी देने योग्य है जो आप जानिए पहले। जैसे मैंने कहा 118 में आप 9 से भाग देते हो या 19 से लेते हैं, पहले समझिए 19 से ले लेता हूं, या मैं कहा कि 27 में भाग मैं 8 से देता हूं। दोनों बात समझिए। अगर 27 में 8 से आप भाग देते हो तो दो बात समझिए कि अगर यहां भाग जा रहा है डायरेक्ट, तो आप कहते हैं आठ त्रिक चौबीस और रिमाइंडर बच गया 3। भाई आठ त्रिक चौबीस तो शेषफल कितना बचेगा 3। लेकिन अगर यही बात मैं कह रहा हूं कि आठ चौक बत्तीस कर दे रहा हूं, मैं कितनी बार ले जा रहा हूं, आठ चौक बत्तीस, और जब मैं 32 में से 27 घटा रहा हूं, 27 में से 32, तो मेरे पास 5 बच रहा है, किसमें, माइनस में। लेकिन माइनस कभी तो रिमाइंडर होता नहीं, देखो कभी भी रिमाइंडर क्या होता है, माइनस नहीं होता है। तो अगर माइनस नहीं होता है तो क्या करेंगे, जो इसका भाजक है उससे इसको घटा देंगे, यानी 8 माइनस 5, यानी ओरिजिनल रिमाइंडर प्लस में आएगा और क्या हो जाएगा, प्लस 3। तो यहां पर दोनों बातें आप देखिए कि रिमाइंडर सेम आता हुआ नजर दिख रहा है। अब जैसे समझिएगा बात, अगर 118 छोटा लेके पहले समझाता हूं जिससे आप समझ पाओ। देखिए मान लीजिए यह आपका है 15 और डिवाइड बाई 8। अब आपने क्या किया कि 8 एक का 8 किया तो रिमाइंडर बचा 7। ध्यान समझिए, अगर 8 एक का 8 किया तो रिमाइंडर बचा 7, क्योंकि 8 7 15 होता है। लेकिन अगर 8 दूना 16 आप कर दिए, 8 दूना 16 कर दिए तो रिमाइंडर कितना बचा, माइनस वन। रिमाइंडर कितना बचा, माइनस वन। अब जब रिमाइंडर माइनस वन बचा तो आप बताओ कभी क्या रिमाइंडर माइनस वन होता है? नहीं होता है। तो जिससे आप भाग, भाग देते हो यानी भाजक में से उस संख्या को क्या करते हैं, घटा देते हैं और फिर से रिमाइंडर वही आ जाता है जो पिछले कंडीशन में आया था। दोनों जगह सेम हो गए। बातें समझ में आई होंगी। कुछ और एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। देखिए मान लेते हैं 115 में हमें 16 या 12 से भाग देना छोड़े, ठीक है। अब मैं कहूँगा कि अगर भाई साहब इसको मुझे भाग देना पड़े तो बारह नौ या एक सौ आठ और बारह दहाम एक सौ बीस तो ज़्यादा हो जाएगा। अगर मान लो मैं बारह दहाम एक सौ बीस चला गया, सपोज करो अगर मैं बारह दहा में एक सौ बीस चला गया तो एक सौ पंद्रह में से एक सौ बीस घटाने पर माइनस पाँच आएगा। लेकिन क्या माइनस पाँच रिमाइंडर होता है? नहीं होता। माइनस पाँच कभी रिमाइंडर नहीं होता। तो आप क्या करो, भाजक से इसको घटा दो, यानी बारह में से पाँच घटा दोगे, ओरिजिनल रिमाइंडर इसका क्या आ जाएगा, सात। जब पॉजिटिव आ जाए तो वही रिमाइंडर होता है। सवालों में कैसे आएगा अभी हम इसकी चर्चा करेंगे, पहले टेक्निकल रूप से इसको समझने की जरूरत है। देखिए, यदि मैं इसी बात को 115 भागे बारह किया, अब बारह नवा एक सौ आठ किया, एक सौ, एक सौ पंद्रह में से एक सौ आठ घटाओगे तो देखो रिमाइंडर क्या सात आएगा क्या भाई, एक सौ आठ और सात पंद्रह। तो यहां से दो बातें हमको पता चल पाई, भाग देने की प्रक्रिया में हम उससे ज्यादा भी जा सकते हैं और उससे कम भी जा सकते हैं, रिमाइंडर में चेंज नहीं आएगा। तीसरी बात, तीसरी बात क्या है उसको समझिए कि यदि माइनस वन आता है, यदि माइनस वन आता है तो भाजक से घटा देंगे, भाजक से घटा देते हैं। कितना आता है? यदि माइनस वन आता है तो भाजक से क्या करेंगे, घटा देते हैं। और यदि प्लस वन आया, प्लस वन आ गया तो यही क्या हो गया, आंसर हो गया। जैसे बात समझो, ये बात क्या कह रहा है, इसका मतलब अभी आप लोग नहीं समझोगे। मेरे कहने का मतलब है यदि आप माइनस वन का पावर सम संख्या ले लिए, क्या ले लिए, सम संख्या, वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, प्लस वन में। लेकिन अगर माइनस वन का पावर आपने विषम संख्या ले लिया तो वह कन्वर्ट होगा ही नहीं, क्योंकि वह तो माइनस वन ही रह जाएगा। तो यहां पर सोचने की जरूरत है कि अगर माइनस का पावर कभी सम संख्या आएगा तब तो वह प्लस में हो जाएगा, लेकिन अगर माइनस का कभी विषम पावर हो जाएगा तब तो माइनस ही आएगा। जैसे मैंने कहा माइनस वन का पावर वन कितना होगा, तो आप कहेंगे सर माइनस वन ही होगा। फिर मैंने कहा माइनस वन का पावर टू, तो माइनस वन का माइनस वन में मल्टीपल यानी हो गया प्लस वन। फिर मैंने कहा माइनस वन का पावर क्यूब, तो minus one into minus one into minus one होगा, ये तो प्लस हो जाएगा लेकिन फिर गुणा होके माइनस वन हो जाएगा। तो आप समझ पाए अगर माइनस वन का पावर फोर तो दो दो चार हो जाएगा, यानी प्लस हो जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा। यानी कहने का मतलब हमारा क्या है कि यदि हम माइनस वन का पावर विषम लेते हैं तो सदैव हमें माइनस वन ही मिलता है, और माइनस वन का अगर रिमाइंडर निकालना होगा तो भाजक से वो संख्या क्या करेंगे, घटा देंगे। दूसरी तीसरी बात समझिए, अगर इसके पावर सम मिलता है तो सदैव उत्तर किसमें आएगा, पॉजिटिव में आएगा। बोलिए क्लियर हो गया? ये बातें आपको जाननी है। अब जैसे सवाल कई बार बने, सत्रह का पावर अट्ठारह से अठारह में अट्ठारह से भाग देने पर, में अट्ठारह से भाग देने पर रिमाइंडर क्या होगा या शेषफल क्या होगा। मान लीजिए अब मुझे पता है भाई कि सत्रह में अट्ठारह से मुझे भाग देना है, तो सत्रह बटे अट्ठारह और पावर कितना है अट्ठारह। तो पहले हमें ये देखना है कि सत्रह में अट्ठारह से भाग दीजिए, क्या करिए, इसे इसमें भाग दीजिए। अब भाई कम बार तो है नहीं, कम बार है, ज्यादा बार तो है नहीं कि अट्ठारह से भाग चला जाए, तो अट्ठारह से भाग जाएगा नहीं, लेकिन अट्ठारह एक का अट्ठारह, तो रिमाइंडर कितना बचेगा, माइनस वन। तो यहाँ क्या लिखेंगे, माइनस वन का पावर अट्ठारह, यही लिखेंगे। अब माइनस वन का पावर अट्ठारह यानी अट्ठारह क्या है, सम संख्या है, अट्ठारह क्या है, सम संख्या है। तो मैंने बताया था कि माइनस वन का पावर यदि सम संख्या हो, माइनस वन का पावर यदि सम संख्या हो तो बच्चे आंसर किसमें आएगा, प्लस वन में आएगा। और ये सवाल का क्या हो गया आंसर, सिंपल हो गई बात। दूसरी बात देखो, अगर मान लो यही बात ऐसे पूछ दे, सत्रह का पावर उन्नीस में अट्ठारह से भाग दिया जाए 18 से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा? आप देखो 17 में 18 से भाग देना है तो 17 डिवाइड बाई 18, पावर कितना 19। आप बताओ यहां से जब आप डिवाइड करोगे तो माइनस वन, माइनस वन आएगा, क्योंकि 18 बड़ा है बच्चे, 17 छोटा, तो 18 एक का 18, तो 17 में से 18 गए, माइनस एक हो जाएगा, तो माइनस एक का पावर क्या हो जाएगा, 19 हो जाएगा। अब मैंने बताया था कि माइनस एक का पावर यदि विषम संख्या है तो क्या आएगा, माइनस वन आएगा, लेकिन माइनस वन तो रिमाइंडर होता नहीं, बोलिए माइनस वन रिमाइंडर नहीं होता तो रिमाइंडर ओरिजिनल कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि सर भाजक में से एक को घटा देंगे, यानी ओरिजिनल रिमाइंडर कितना हो जाएगा, 17, और यही सवाल का क्या हो जाएगा। उम्मीद करता हूं इस बात समझ में आई होगी, नहीं आया तो एक सवाल और लेके तब मैं सवालों पे चलता हूं, चर्चा सवालों पे करेंगे। जैसे मान लो कल के तुम्हारे पास मान लो ये सवाल आ गया कि आपको 19 का पावर 113 में 18 से भाग देने पर, 18 से भाग देने पर शेषफल क्या होगा, ठीक है। अब बताइए 19 को आप 18 से डिवाइड कर रहे हो तो भाग देने पे तो प्लस वन आएगा, रिमाइंडर कितना आएगा, प्लस वन आएगा, और प्लस वन का पावर तो चाहे कुछ भी कर लो, उत्तर क्या आने वाला है, प्लस वन। लेकिन अगर यही बात को 19 के पावर 113 में 13 में 20 से भाग दें, 20 से भाग दें तो शेषफल क्या होगा, मान लीजिए ये बात आपसे पूछ दी है। अब 19 में आप 20 से भाग दे रहे हो तो आप कितना पा रहे हो, देखो माइनस वन पा रहे हो भाई, 19 छोटा है, 20, 20 में भाग दोगे तो 19 में से 20 गए, माइनस एक हो गया। बोलिए अब माइनस एक का पावर कितना करेंगे, 113, माइनस पावर 100, तो ए हो गया कितना, माइनस वन। अब माइनस वन हो गया तो 20 में से इसी एक को क्या करना है, निकाल लेना है, तो 20 में से एक गया 19, और यही सवाल का क्या हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं बच्चे समझ में आ गया होगा, नहीं आया तो अब हम सवाल लेते हैं, कई सवाल मैंने लिए हैं आप लोगों के लिए, तो एक एक करके मैं आपको सवाल कराता हूं। देखिए।
पहला सवाल दिया, पच्चीस का पावर अड़तालीस, पच्चीस का पावर अड़तालीस आगे तेरह में रिमाइंडर क्या होगा? पच्चीस का पावर अड़तालीस भागे तेरह में रिमाइंडर क्या होगा? धीरे धीरे समझेंगे एक एक सवाल करके, जिससे आपको समझ में आए। ठीक, चलिए देखिए, अब मुझे पता है कि तेरह एक का तेरह बहुत कर सकता हूं, लेकिन हमको करना किसमें है? पच्चीस में, यानी पच्चीस का पावर अड़तालीस में मुझे भाग तेरह से देना है, ये स्थिति है मेरी। तो मैं कहूंगा तेरह दूना छब्बीस, तेरह दूना छब्बीस, पच्चीस से छब्बीस घटाओ भाई, पच्चीस माइनस छब्बीस का पावर अड़तालीस। आप कहोगे सर पच्चीस में से छब्बीस घटाएंगे तो माइनस वन आएगा, क्या आएगा? माइनस वन आएगा। और माइनस वन का पावर कितना करेंगे? फोर्टी एट करेंगे, यानी अड़तालीस करेंगे तो अड़तालीस हो जाएगा। अब माइनस वन का पावर जब अड़तालीस किए तो अड़तालीस तो एक सम संख्या है, यानी उत्तर क्या आ रहा होगा? प्लस वन आ रहा होगा। इस सवाल का आंसर क्या हुआ? प्लस वन। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। चलो दूसरा प्रश्न लेते हैं, अब भी नहीं आया कोई दिक्कत नहीं, कई प्रश्न लिए हम करा देंगे आज। दूसरा सवाल है कि चार के पावर तेरह को, चार के पावर तेरह को तीन से विभक्त करना है। चार के पावर, चार का पावर तेरह को तीन से विभक्त करना है और आपसे रिमाइंडर बताना है कि कितना होगा। तो देख के आप बता सकते हो, क्योंकि तीन एक का तीन तो एक बचा, एक का पावर तेरह, एक का पावर तेरह तो एक ही होगा भाई, प्लस एक है तो कोई दिक्कत है नहीं, तो यहां पर प्लस एक हो गया, आंसर हो गया, यही बात। ठीक है, चलिए तीसरा सवाल लेते हैं। तीसरा सवाल क्या कह रहा है उसको देखते हैं।
उन्नीस का पावर, पच्चीस का पावर छब्बीस में चौबीस से भाग देते। पच्चीस का पावर छब्बीस में आप भाग किससे दे रहे हैं? चौबीस से। और आपसे पूछा जा रहा है कि रिमाइंडर क्या होंगे। आप हमको बताइए। इससे भाग आप दीजिए, दिए तो 25 बड़ा है कि 24? तो 25 बड़ा है, भाग चला जाएगा। कितनी बार में जाएगा? एक बार में। तो एक बार में जब जा रहा है तो एक बार लिख दो, एक का पावर 26 है तो क्या उत्तर आ जाएगा? एक आ जाएगा, प्लस एक। ये हो गया आपके सवाल का उत्तर। बोलिए भाई, क्लियर हुआ? अगला सवाल देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहा कि 36 का पावर 13 को 7 से भाग दिया जाता है। 36 का पावर 13 को 7 से भाग दिया जाता है तो रिमाइंडर क्या होगा, यानी शेषफल क्या होगा। अब देखिए 36 का भाग हमें देना है किससे? 7 से। तो हम कहेंगे सात पचे पैंतीस, सात पचे पैंतीस, रिमाइंडर बचा एक। तो आप बताओ एक का पावर कितना है? तेरह। एक का पावर तेरह सदैव कितना होता है? एक होता है। ये इस सवाल का आंसर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चार करते हैं। क्वेश्चन नंबर चार क्या कर रहा है, समझिएगा एक एक बातों को, अभी मैं बेसिक से ही चल रहा हूं। चलिए अब मैंने कहा कि 35 के पावर सैंतीस को, 35 के पावर सैंतीस को किससे विभक्त किया जाता है? 9 से विभाजित किया जाए, 9 से विभाजित किया जाए तो रिमाइंडर क्या होगा, तो रिमाइंडर क्या होगा समझिए। अगर 35 को आप 9 से विभाजित करते हैं, ध्यान दीजिए, 35 को यदि आप 9 से करते हैं तो 9 चौक 36, भाई नौ चौ छत्तीस, तो रिमाइंडर आया एक, कितना आ गया? माइनस एक। क्यों? क्योंकि भाई साहब छत्तीस ज्यादा है, तो यहाँ से छत्तीस जब आप निकालोगे तो रिमाइंडर कितना आएगा? माइनस वन आएगा। लेकिन माइनस वन तो आया ठीक है, उसके बाद कितना पावर है? थर्टी सेवन। तो थर्टी सेवन क्या है, सम है कि विषम है? तो आप कहेंगे सर ये विषम है, आठ नंबर है, क्योंकि दो से नहीं कटेगा। ठीक है, यदि दो से नहीं कटता है तो यानी ये विषम है, यानी विषम है तो माइनस वन ही आएगा। लेकिन माइनस वन तो रिमाइंडर होता नहीं, माइनस वन तो रिमाइंडर होता नहीं, तो रिमाइंडर क्या हो जाएगा जरा बताओ तो। तो रिमाइंडर हो जाएगा नौ माइनस एक, यानी इसका ओरिजिनल शेषफल क्या हो जाएगा? आठ हो जाएगा, और यह इस सवाल का आंसर हो। अगला देखो, सात का पावर चालीस को, सात का पावर चालीस को चार सौ से विभाजित किया जाता है, चार सौ से विभाजित किया जाता है, तब शेषफल क्या हो, तब शेषफल क्या होगा, ये आपसे पूछा गया। अब देखिए, जब आप सात के पावर चालीस की बात करते हैं तो दो चीजें दिमाग में रखो, इसके पास हमको पहुंचना चाहिए, तो इसके पास पहुंचने के लिए हम क्या क्या देखेंगे। देखो सात का पावर एक कितना होता है? सात, सात का पावर दो उनचास, सात का पावर तीन तीन सौ तिरालीस, पास पास है हाँ, लेकिन बहुत, सात का पावर चार चौबीस सौ एक, यही ना। यानी देखो अगर चार सौ से भाग दोगे तो चार सौ छक्का चौबीस सौ और एक बच जाएगा, तो ये लग जाएगा, सही बात है। यानी हमें लेना क्या है, यहां से सात का पावर चार कॉमन ले लेना है और ये दस बार चला जाएगा, तभी चार दाम चालीस होगा, और बटे कितना हो जाएगा चार सौ। तो जब आप इसको देखोगे ये तो चौबीस सौ एक हो गया ना ये वाला, तो इससे भाग दे दो, भाग दिया तो चौबीस सौ एक में जब आप चार सौ से भाग दोगे तो चार सौ छक्का चौबीस सौ एक बच जाएगा, तो एक का पावर क्या हो गया यहाँ पे दस हो गया, और एक के पावर दस में तो क्या उत्तर आ जाएगा, प्लस एक का ही आ जाएगा। तो बताइए रिमाइंडर कितना हो गया, इतना हो गया। तो थोड़ी थोड़ी बातें आपको समझ में आई, क्या समझ में आई देखिए, यदि सात का पावर एक सात हो गया, सात का पावर दो उनचास हो गया, सात का पावर तीन तीन सौ तिरालीस होता है और सात का पावर चार चौबीस सौ एक होता है। तो आप हमको बताओ चौबीस सौ एक जो है चार सौ के करीब आया कि नहीं? करीब आने का मतलब यह होता है कि इसके मल्टीपल में भी करीब आना चाहिए। ऐसा नहीं करीब होने का मतलब कि तीन सौ तिरालीस करीब है, ऐसा नहीं समझेंगे। इसके करीब होने का मतलब इसके मल्टीपल में सबसे करीब का मैटर यही है, क्योंकि चौबीस सौ तक तो डायरेक्ट पहुँच जाएँगे और एक यही रिमाइंडर बच जाएगा। तो जो एक रिमाइंडर बचेगा उसका पावर कितना मैंने किया दस, क्योंकि यहाँ दस चौक का चालीस था ना, तो चार इसमें ले लिया तो ये चौबीस सौ एक हो गए और ये दस हो गया। तो एक का पावर दस कितना होता है, प्लस एक होता है, और बातें हो गई समाप्त। चलिए क्वेश्चन नंबर छह की तरफ चलते हैं। आओ क्वेश्चन नंबर छह की तरफ हम चलेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर छह कहा कि दो का पावर बयालीस, दो का पावर बयालीस को जब हम तैंतीस से भाग देते हैं तो रिमाइंडर कितना हो। ठीक है, दो का पावर बयालीस को जब हम तैंतीस से भाग देते हैं तो रिमाइंडर कितना होगा, ये बात आपसे पूछा गया। अब देखिए भाई साहब तैंतीस से भाग देते हैं तो देखते हैं दो के किस पावर में पहुँच जाता है। तो दो का पावर पांच बत्तीस होता है, पता होगा, नहीं पता हो तो कर लो। देखो दो का पावर एक करोगे दो, दो का पावर दो करोगे चार, दो का पावर तीन करोगे आठ, दो का पावर चार करोगे सोलह और दो का पावर पांच करोगे तो कितना हो जाएगा बत्तीस। तो तैंतीस के पास बत्तीस पहुँचा कि नहीं पहुँचा, जरा बताओ, पहुँच गया। तो हमको क्या करना है, दो का पावर पांच लेना है, पांच अट्ठे चालीस, बचा कितना दो बयालीस। भाई पांच अट्ठे चालीस, दो बयालीस, चार हो जाएगा। भाग किससे देना, थर्टी थ्री से। ये बत्तीस हो गया। तो जब आप बत्तीस हो गया भाग दोगे तैंतीस से बत्तीस में, तैंतीस में किससे भाग दोगे बत्तीस में, तो माइनस वन बचेगा और माइनस वन का पावर कितना हो गया आठ हो गया और गुणा कितना हो गया दो दूना चार हो गया। भाई अब माइनस वन का पावर अगर सम संख्या है, माइनस वन का पावर यदि सम संख्या है तो प्लस वन हो जाएगा और गुणे के चार हो जाएगा। तो चार इस सवाल का क्या हो जाएगा बोलिए, रिमाइंडर हो जाएगा। कितना सिंपल है बोलिए, ये देखिए हो गया। और करते हैं सवाल, कई सवालें आपको कराता हूं जिससे दिक्कत न समझ में आए। चलिए अच्छा मान लीजिए ये सवाल बहुत फेमस सवाल कई बार आया हुआ, कराता हूं। देखिए सत्रह का पावर दो सौ को अट्ठारह से भाग देने पर, सत्रह का पावर दो सौ को अट्ठारह से भाग देने पर शेषफल होगा। आप देखिए सत्रह का पावर अट्ठारह, तो सत्रह बटे अट्ठारह याद आया, माइनस वन, और माइनस वन का पावर दो सौ, तो माइनस वन का पावर दो सौ किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, तो प्लस वन में हो जाएगा, और इस सवाल का क्या हो जाएगा, यही उत्तर हो जाएगा। बोलो आसान था, आया हुआ प्रश्न था, लगवा दिए। क्वेश्चन नंबर आठ, अगला प्रश्न देखिएगा क्या है, कहा कि तीन सौ सत्तानवे, तीन सौ सत्तानवे three power three five eight nine, three five eight nine यानी तीन हजार पाँच सौ नवासी प्लस पाँच को, प्लस पाँच को तीन सौ अट्ठानवे से भाग दिया जाता है, से भाग दिया जाता है, से भाग दिया जाता है, तो रिमाइंडर कितना होगा। अब देखिए तो शेषफल कितना होगा, आप ही बताओ कि तीन सौ सत्तानवे का पावर थ्री फाइव एट नाइन दिया गया है और प्लस पाँच दिया गया है, इसको डिवाइड करना है थ्री नाइन एट से, नाइन एट से। आप हमको बताइए जब इससे आप भाग देंगे, दे दिए मान लीजिए, इससे आप भाग दिए तो यहाँ शेषफल कितना बचा, माइनस वन। क्या बचा, माइनस वन, क्योंकि तीन सौ अट्ठानवे का तीन सौ अट्ठानवे होगा, तो तीन सौ सत्तानवे में से तीन सौ अट्ठानवे घटाओगे तो माइनस एक ही होगा ना, तो माइनस एक हो गया। तो आप बताओ कि माइनस वन और माइनस वन का पावर क्या है, थ्री फाइव एट नाइन है, और प्लस कितना है। आप हमको बताइए कि माइनस वन का पावर ये सम है या विषम है। अंत में देखिए यहाँ नौ है यानी ये विषम है। विषम में मैंने बताया माइनस का पावर अगर विषम है तो माइनस वन ही होगा, अगर माइनस वन का पावर सम होगा तो क्या होगा, प्लस वन होगा। तो यहाँ पर भाई साहब विषम है तो ये हो गया माइनस वन और प्लस पाँच, तो पाँच में से एक गए कितना हो जाएगा जरा बताओ, चार। तो उत्तर कितने हो गए, बोलिए, समझ में आ गया है? तो अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ।
क्वेश्चन नंबर नौ। क्या कहा क्वेश्चन? तेरह का पावर एक सौ तिरालीस, तेरह का पावर एक सौ तिरालीस प्लस एक सौ तिरालीस प्लस एक सौ तिरालीस को चौदह से भाग दिया जाता है। किससे भाग दिया जाता है? चौदह से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्या होगा? क्या कहा मैंने? तेरह का पावर एक सौ तिरालीस प्लस एक सौ तिरालीस को चौदह से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्या होगा? सही बात है। अब देखिए देखिए अब हम बात क्या कर रहे हैं, तेरह का पावर एक सौ तिरालीस प्लस एक सौ तिरालीस को डिवाइड करना है चौदह से। आप इससे भाग दे रहे हो, माइनस वन आएगा और माइनस वन का पावर एक सौ तिरालीस है तो माइनस वन ही रह जाएगा। प्लस चौदह से भाग दे रहे हो तो चौदह दहाम एक सौ चालीस हो जाएगा, तीन शेषफल बच जाएगा। यहां से यहां भाग दोगे जब तो भाई चौदह दहाम एक सौ चालीस, तीन शेषफल बच जाएगा, तीन ये हो गया। आप हमको बताओ माइनस वन का पावर अगर विषम है, माइनस वन का पावर अगर विषम है तो आएगा तो माइनस वन और प्लस थ्री पहले से इसका रिमाइंडर जो बचा था इस वाले का, इसका जो रिमाइंडर था यहां से कितना रिमाइंडर आएगा, तीन आएगा। तो यही तीन यहां रख दिया मैंने, यहां रख दिया, तो तीन बड़ा है एक छोटा है, तो तीन में से एक गए दो, तो रिमाइंडर कितना हो जाएगा बच्चे, दो हो जाएगा। बात हो गई समाप्त। देखो कितना आसान है। ये देखो आगे क्वेश्चन कराता हूं, क्वेश्चन नंबर दस, सड़सठ का पावर सड़सठ, सड़सठ का पावर सड़सठ प्लस सड़सठ को अड़सठ से भाग देने पर, को अड़सठ से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्या हो।
क्या मैंने बताया? सड़सठ का पावर सड़सठ प्लस अड़सठ, हाँ सॉरी सड़सठ पावर सड़सठ प्लस सड़सठ, अच्छा को अड़सठ से भाग दिया जाता है। ये आया है एसएससी में दो हजार तीन उनमें शायद। तो देखिए सड़सठ का पावर सड़सठ प्लस सड़सठ को डिवाइड आपसे करना है किससे, अड़सठ से, और आपसे तब पूछा है रिमाइंडर क्या, आप हमको बताओ यहां से भाग दोगे कितना remainder, minus one, minus one का पावर कितना सड़सठ, और प्लस सड़सठ में जब भाग दोगे तो कितना है, अच्छा सड़सठ ही लिख देता हूं मैं उसको भी क्योंकि वो, वो आ जाएगा ना अड़सठ, ठीक है। अब माइनस वन का पावर सड़सठ कितना, मैं ये छोटा है तो क्यों भाग देकर समय व्यतीत करूं, ये देखिए ये वाला मैटर क्या है, छोटा है, अड़सठ बड़ा है छोटा, तो भाग देने से कोई मतलब नहीं, यहाँ पावर है तो इसलिए दे दिया। ये देखो तो यहां पर कितना आ गया माइनस वन, माइनस वन, और इसमें भाग तो जाएगा नहीं तो हो गया सड़सठ, तो सड़सठ में से एक गए कितना बच्चे छाछठ। तो यही सवाल का क्या हो गया उत्तर। अच्छा कुछ बच्चे ये भी कहते हैं कि अगर मान लीजिए सर भाग दे ही देता मैं, तो भाग दे तो क्या उचरने वाला है, देखो भाग दे तो माइनस वन प्लस ये भी माइनस वन हो जाएगा, तो कितना हो गया माइनस दो, माइनस दो तो होता नहीं तो भाजक से घटा दो, तो अड़सठ में से दो घटा देते तब भी क्या उत्तर आता, छाछठ आता। तो सवाल का तरीका सही होना चाहिए, लगाने का तरीका नहीं, चाहे जिस मेथड से आप लगा सकते हो। तो ये बहुत ही आसान हो गया सवाल, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखो, पांच का पावर पांच सौ एक, पांच का पावर पांच सौ एक को एक सौ छब्बीस से भाग दिया जाता है। पांच का पावर पांच सौ एक को एक सौ छब्बीस से भाग दिया जाता है, एक सौ छब्बीस से भाग दिया जाता है तो रिमाइंडर कितना होगा। पांच का पावर पांच सौ एक को एक सौ छब्बीस से भाग दिया जाता है तो रिमाइंडर कितना होगा। बस अब देखिए तो पांच का पावर पांच सौ एक, अब हमें ये चेक करना पड़ता है कि पांच में एक सौ छब्बीस के पास क्या आता है, पांच, पांच के स्क्वायर पच्चीस, पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस आ गया, एक सौ पच्चीस यानी तीन घात आती है। कितनी घात आती है? तीन घात। तो पांच की घात तीन ले लो और इसको भाग दे दो, तो सोलह तिया अड़तालीस, दो और सात त्रिक इक्कीस, एक सौ सड़सठ, एक सौ सड़सठ हो गया। पाँच सौ एक के रूप में टूट भी गया। और इसको डिवाइड किससे करना है? वन ट्वेंटी सिक्स से। जब आप एक सौ छब्बीस से भाग एक सौ पच्चीस में दोगे, जब आप एक सौ छब्बीस से भाग एक सौ पच्चीस में दोगे तो कितना आ जाएगा बताओ? माइनस वन, और माइनस वन का पावर वन सिक्सटी सेवन हो जाएगा, यानी वन सिक्सटी सेवन कितना आ गया? माइनस वन। तो जब माइनस वन आ गया तो यहां से क्या करते हो, इसको घटा देते हो, एक सौ छब्बीस माइनस एक बराबर उत्तर कितना आ गया? एक सौ पच्चीस आ गया। तो बताओ ये सवाल का आंसर। देखो आसान हो गया। सवाल आया, देखो एक यूपी टेट पे भी सवाल आया था पिछली बार, वो भी मैं आपको करा देता हूं। जो यूपी टेट में आया, क्या यूपी टेट ने पूछा उसको दिमाग में रखिए। पूछा कि यूपी टेट 2018 में प्रश्न आया है कि तीन का पावर उन्नीस सौ नवासी में सात से भाग देते हैं तो रिमाइंडर क्या होगा, तो रिमाइंडर क्या होगा, ठीक है, ये पूछा गया सवाल है। अब देखिए, जब हमें पता चला कि तीन के पावर में कौन सी ऐसी संख्या है जो सात के पास पहुंचे, तो सात दूनी चौदह, सात त्रिके सात चौक अट्ठाईस जो है सत्ताईस के पास है शायद। देखिए ध्यान समझिएगा मेरी बात। तो तीन का पावर तीन लेऊंगा तो सत्ताईस हो जाएगा ना, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस। अब तीन से जब लिया मैंने तो तीन से इसमें भाग भी देना पड़ेगा, तो तीन छक अट्ठारह, एक फिर तीन छक अट्ठारह और तीन त्रिक का नौ, इतना बार जाएगा। और इसको डिवाइड करना है किससे? सात। ठीक है। अब देखिए, <clears throat> जब मैं सत्ताईस में भाग दूंगा इसे सात चौक अट्ठाईस, तो माइनस एक बार जाएगा। भाई वही पुरानी प्रक्रिया, इसको मिटाता हूं एक सेकेंड।
ये देखिए, जब मैं इसमें भाग दिया सात चौक अट्ठाईस, तो सत्ताईस में से अट्ठाईस गया, कितना आएगा? माइनस एक। तो माइनस एक का पावर छह सौ तिरसठ हो गए। अब तिरसठ तो विषम संख्या तीन हो गई, यानी विषम में तो आएगा माइनस वन, कितना आएगा? Minus one. लेकिन भाई साहब माइनस वन तो किसी का रिमाइंडर होता ही नहीं, माइनस वन किसी का रिमाइंडर नहीं होता, तो क्या करोगे, भाजक से उसी संख्या को घटा दोगे। अब सात माइनस एक यानी उत्तर इसका क्या आ रहा होगा, सिक्स। तो यही सवाल का क्या था आंसर, बस बात खत्म हो गई। यूपी टेट में भी ऐसा सवाल पूछा गया, अब देख लो आप भाई, रिमाइंडर थ्योरम पे यानी प्रश्न पूछा जा रहा है। अब जैसे प्रश्न दिया कि चार का पावर छियानवे, चार का पावर छियानवे को छह से विभक्त किया जाए, को किससे विभक्त किया जाए, छह से विभक्त किया जाए तो शेषफल क्या होगा, तो शेषफल क्या होगा, तो शेषफल, ठीक है, चार के पावर छियानवे को अगर भाग दिया जाए तो शेषफल क्या होगा। अब देखिए, दो बात यहां हमेशा याद रखिएगा कि अगर ये चार का पावर छियानवे है तो अगर इसको हमें बनाना हो कि ये देखिए समघात है बच्चे, ध्यान देना इस बात को, बड़ा अच्छा ही कॉन्सेप्ट है कि अगर यह समघात है तो हम इसको समघात में बस चार का पावर, देखो चार में मैंने बताया भी था यूनिट डिजिट, तो इसीलिए इस पे चार में जब कंडीशन मिले तो आप घबराना मत, क्योंकि चार का पावर एक क्या होता है चार, और चार का पावर दो क्या होता है सोलह, तो यूनिट डिजिट सेम होता है यहाँ पे। चार का पावर तीन होगा तो चौसठ, फिर चार होगा ना, फिर चार का पावर चार होगा दो सौ छप्पन, तो छह होगा। ये बातें मैंने आपको कब बताई थी, जब आपको बेसिक मैंने पढ़ा था यूनिट डिजिट का, तभी बता दिया था। तो यहाँ पर सोचने वाली बात नहीं है, जब चार का पावर कभी भी आप मिले तो आप नजदीक वाला चार का पावर सम संख्या है तो सम ले लो, तो चार का स्क्वायर ले लेता हूं और डिवाइड किससे करना है छह से, तो चार चौक का सोलह भागे छह, तो छह दूना बारह और रिमाइंडर कितना आ जाएगा चार। बात हो गई समाप्त, बुद्धि लगाने की जरूरत पड़ी नहीं पड़ी। क्यों नहीं पड़ी जानते ही हो आप लोग कि भाई साहब चार का पावर एक करने पर चार आता है और चार का पावर दो करने पर छह आता है, फिर चार का पावर तीन करोगे फिर चार आएगा, फिर चार का पावर जब चार करोगे तो फिर छह आ जाएगा। यानी आपको देखने में लग रहा है विषम होता तो चार आता और सम होता तो छह आता, यानी हमको यहाँ सम दिया गया है तो सम लेते हैं, तो सम कोई भी ले लो, यहाँ सम है तो चार का पावर दो से ही देख लिया मैंने। चार का पावर चार से भी देखना चाहते हो तो देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर चार का पावर चार भी तुम्हें मन कर रहा है तो मैं दिखा देता हूं। देखो अगर चार का पावर चार लोगे तो चार का दो ही चार का दो मिल जाएगा, तो यहां से भी रिमाइंडर चार मिलेगा, यहां से भी रिमाइंडर चार मिलेगा, और चार चौक सोलह में फिर छह से भाग दोगे फिर रिमाइंडर क्या मिलेगा, चार मिलेगा। तो इससे घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि चार का नियम बहुत ही फेमस नियम है, ठीक है। तो आसान हो गए। चलो तेरह होना चाहिए, चौदह लिख दिया गया। अब जैसे एक सवाल पूछा गया है, बहुत पुराना सवाल उन्नीस सौ निन्यानवे का है कि उनचास का पावर पंद्रह, उनचास का पावर पंद्रह माइनस वन किस संख्या से पूर्णतः विभक्त होगा, किस संख्या से पूर्णतः विभक्त होगा। अच्छा ये बात देखो, इसको मैं विभाजन में आपसे प्रश्न लेता हूं, फिलहाल यहाँ ले लिया हूं तो बता दे रहा हूं, ठीक है। यहाँ विभाजन से लेता हूं लेकिन यहाँ ले लिया हूं तो बता दूं। जब भाई साहब ये उनचास पंद्रह है तो ये भी क्या बना लो पंद्रह, तो कभी भी किसी भी संख्या में a power n minus b power n में यदि एन विषम है, एन क्या है विषम है, तो वह ए माइनस बी से विभक्त होता है, जान लो। ए माइनस बी से विभक्त होने का मतलब यह उनचास माइनस एक यानी अड़तालीस से विभक्त होगा। अब इसके मल्टीपल में छह भी ऑप्शन में दे सकता है, बारह भी दे सकता है, चार भी दे सकता है, दो भी दे सकता है, तो जो ऑप्शन दिया होगा उसी पे आप टिक कर दोगे। हालांकि यहाँ पर छह दिया गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ पाए। क्वेश्चन नंबर ए आज मैंने जो आपको कराया इस नियम को आप समझ पाए कि हमेशा हमें बनाकर वहां तक पहुंचना ही है, चाहे जिस कंडीशन में, ठीक है, हमें बना के वहां पर पहुंचना ही है, तभी हम सवाल को कर पाएंगे, अन्यथा नहीं कर पाएंगे, ठीक है। जैसे मान लो एक सवाल आया पांच के पावर पांच सौ को, अंतिम सवाल है, पांच का पावर पांच सौ को किससे विभक्त करना है, पांच सौ से विभाजित किया जाता है, तो रिमाइंडर कितना हो। जब ऐसी कभी ऐसी कभी बातें अगर आ जाए तो आप क्या करोगे, उस बात को समझाता हूं मैं।
देखिए कुछ भी नहीं करना है ऐसे सवालों में, पांच की घात तीन ऊपर कॉमन ले लो, ले लिए तो कितना बचा, पांच का पावर चार सौ सत्तानवे, और यहां अगर पांच का क्यूब ले लिए तो यहां कितना बच जाएगा, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस से भाग दोगे पाँच सौ में तो एक सौ पच्चीस चौका हो जाएगा ना तभी, हाँ चार बार, बस बात खत्म, बस बात क्लियर हो गई। देखिए आप ध्यान दीजिए 125 से भाग दिए हैं तो 125 से 125 तो कट जाएगा, यानी बात कितनी हो गई, पांच के पावर चार सौ सत्तानवे भागे चार। आप यहां भाग दोगे एक बार जाएगा, एक का पावर चार सौ सत्तानवे यानी एक ही हो जाए, लेकिन एक वर्जिन रिमाइंडर नहीं है। आप बच्चे जिससे भाग दिए हो 125 से भाग दिए हो ना, तो यहां भी 125 से क्या करना पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा, और इसका रिमाइंडर कितना हो जाएगा, 100। ठीक है, ये बच्चे रहा रिमाइंडर थ्योरम का पूरी थियरी मैंने आपको आज की क्लास में समझाया। कल की क्लास में हम केवल दहाई के अंक को समझेंगे, आज ही ले लेता, लेकिन रीजन ये है बच्चे कि समझ में आपको नहीं आएगा और प्रॉब्लम हो जाएगी बढ़, इसीलिए मैं इसको कल दहाई के अंकों पे चर्चा पूरी क्लास लूंगा। ठीक है, धन्यवाद।